मेश व्यवसाइक शेत्र में उच्छदिकारियों के साथ आवश्यक विश्यों पर चर्चा होगी आपके किसी परियोजना को सरकारी लाब राप्त होने की संभावना है कार्याले से जुड़े कारे के लिए प्रवास के भी योग है व्रिशब गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन मिश्रुफ फलदाई रहेगा व्यापारी अपने व्यापार में धन लगा कर नए कारे का प्रारंब कर सकेंगे और भविश्य के लिए योजना भी बना पाएंगे विदेश कमन की संभावना भी है मिथुन गणेश जी चेतावनी देते हुए बताते हैं कि गुस्से की भावना आपको हानी पहुँचा सकती है बिमार व्यक्ती नई चिकित सा या उप्रेशन ना कराए संभीदन शीलता और प्रेम की भावनाओं से हरा भरामन आज विप्रीत लिंग्य पात्रों की तरफ अधिक आकरशित हुगा वैभवी मौज शोग की वस्तुए नई वस्त्रा भूशन तथा वाहन वगैरा की खरीदारी हुगी सिंग गणेश ची कहते हैं कि उदासी मृत्ती और संदेह की भावना आपके मन को बेचैन बनाएंगे दैनेकारिय विलम से पूरे होंगे परिश्रम तो अधिक करेंगे परंतु फल कम मिलेगा नौकरी में संभल कर रहें कन्या आज का दिन चंता और उद्वेक से परिपूर होगा पेट की गड़बडी से स्वास्थे खराप होगा विद्यार्थियों की पढ़ाई में अवरोद आएगा अचानक धन खर्चाएगा बौधिक चच्चाएं और समझोते में असफलता मिलेगी तुला गणेश ची आज के दिन साफथान रहने की चेतावनी देते हैं विचारों की भरमार आपको मांसिक रूप से स्वस्थ बनाएगी माता और स्त्रीवर्ग संबंदित चंता सताएगी आज के दिन यातरा स्थगित रखें विष्चि आज आपके लिए लाबदाई दिन है ऐसा गणेश ची कहते हैं आज आर्थिक लाब होने के साथ साथ भागय में भी लाब होगा स्नेही जनों के साथ संबंदों में प्रेम की अधित्ता रहेगी धनो गणेशी सावधान करते हुए कहते हैं कि परिवार जनों के साथ होने वाली गलत फेहमी से बचें व्यर्थ में धन खर्च होगा, मानसिक उचार्ट और दुविदा के कारण महतोपूर्ण ने नहीं ले सकेंगे कारियों में निर्धारित सफलता नहीं प्राप्त कर सकेंगे मकर ईश्वर भक्ती और पूजा पार्ट से आज के दिन का श्रीकडेश कहें परिवार में मंगलकारी वातावरन रहेगा दोस्तों और सगे संबंधियों की तरफ से भेट उपहार मिलने से आनंद अनुभव करेंगे कुम पैसे के लेन दिन या जमानत आपको फसान आदे इसका ध्यान रखने के लिए कनेशी कहते हैं एक आगरता का आभाव मानसिक अस्वस्तता बढ़ाएका स्वास्ते के समंध में प्रश्न खड़े होंगे में समाज में अग्रिम स्थान प्राक्त कर सकेंगे समाजी कारयों में भाग लेने जाना होगा बुजुर्गों और मित्रों का सहय योग मिलेगा मित्रमंदल में नए मित्र जुडएंगे नौकरी और व्यवसाय में आये वृद्धी का योग है